पिछले वीडियो में हम लोगों ने के कुछ मेंस को थे प्षू है लिए फिले लिए हैं किस तरह से हम लगों कर सकते हैं पूछ को पॉप को अजिक में क्छ और और एलिमेट्ज को देखेंगे चलते हें गूंट minder स्क्रीन में लेट्स स्टाइब अब हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं अपने चाप्टर फाइफ को कंटिन्यू करेंगे एक और एपल मैंने बना लिए है पिछले वीडियो का दो इससों में स्प्रिट कर दिया और यहाँ पर हम डिलीट में देखने वाले हैं तो फ्रेशली मैं रिकॉल कराता हूं सब अब यहाँ पर हम डिलीट देखने वाले हैं सबसे पहले बताता हूं कि डिलीट एक मैथड नहीं है डिलीट एक उपरेटर है जिस तरह से टाइप ऑफ एक उपरेटर हम लोगों ने देखा था मैं आप लोग को यह गहरे बना कर दिखा था हूं और मैं आपने नंबर्स का यह गहरे बना रहूं ठीक है 1,2,3,4,5,6,7,8 ठीक है 9 भी डाल देता हूं ठीक है कंट्रोल एस करके फॉर्मेट हो जाता है यह मैं आप लोग को बताया था आप जैसे ही रैप्लेट में कंट्रोल एस करोगे तो यह अपने आप जो है ब्यूटिफाई कर देगा इसको कोई प्राइस देने वाल वाला इसको करने के लिए लेकिन अगर मैं आपट डिलीमेट करदूँ और मैं कह's जिरो मुझे जिलीट करना है यह यह दिने करना यह यह दा ज tadi स्टार्ट ओती एरिस के अंदर कउमझद्र कुछ आसा समझ लो आप जब एसके में वीमें तो हैर आपको देना ठीक है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो यहां पर आप देखो अगर मैं यह काम करूँगा तो मेरा जीरो टालिमेंट डिलीट हो जाएगा अब देखो यहां पर एक चीज देखना आप लोग ठीक है अब क्या है इसकी लेंथ अब भी 9 ही रहेगी आप लोग देख लो डिलीट करने से पहले भी अगर मैं इसकी लेंथ जो है यह इस तरह से करूँगा तो 9 नो ही आएगी अब एक इंटर्व्य कॉशन मनता है इससे कि पूछा जाता है कि क्या एरे की लेंथ चेंज होगी यह पिर वह आपसे एक सवाल लगता है और आपसे कहता है कि आप यह बताओं कि अप लोग को था हुए आगे बढ़ता हूं मैं और हम लोग बात करें CONCAT ठीक है अब देखो CONCAT को बहुत ही cleverly आप लिए इसको जोड़ने के लिए जैसे मालो मेरे बास यह गह रहे है NUM 1 ठीक है और मैं एक काम करूँगा इसको NUM के साथ सारे NUM NUM मूर बनाऊँगा ठीक है NUM मूर ठीक है अब मैं इसको कमेंट डाउट कर रहा हूँ ठीक है यह डिलीड भी मैंने आपको बता दिया यह सब क्योंकि कन्फूजन नहीं होना चीना अब मैं आपर क्या करूँगा कि CONCATINATE करना चाता हूँ इन दोनों एरेस को अब देखो क्या होगा तीन एरेस हैं हमारे पास अगर मैं लिखा हूँ A1.concat ठीक है तो क्या होगा एक नया एरे बन जाएगा यानि कि मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से बना सकता हूँ let new array is equal to num.concat और num more ठीक है num more अब अगर मैं यहाँ पर आप लोग को भी console.log new array करके दिखाऊ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हमें एक नया एरे मिल रहा है जिसमें कि दोनों एरेस मर्ज हो चुक है तो क्या हमारे जो पुराने एरेस थे num और num more हो चेंज हुए absolutely not और यह चीज मैं प्रूफ करने के लिए आप लोगो दिखा देता हूँ कि चाहें तो आप लोग num को देख लो print करके ठीक है या फिर आप क्या करो num more को कर देख लो print करके ठीक है आपको change नहीं मिलेगा num भी वही रहेगा num more भी वही रहेगा लेकिन एक नया एरे हमने बना लिया है जिसका नाम क्या है जिसका नाम है new array और वो हमारा एक नया एरे बन गया है तो जो concat method होता है वो एक नया एरे return करता है वो सारे arrays को merge कर देता है ठीक है क्या मैं एक से जादा array दे सकता हूँ और यही मैंने notes में दो arrays का example दिया हुआ है तो मैं कुछ बड़े-बड़े numbers डाल दूँ यह से 3D डिट के ठीक है और अगर मैं ऐसा करूँगा और मैं num 3 more को भी मानलो को नगे डिनेट कर दूँगा इसमें तो क्या होगा num more और num even more sorry 3 more नी even more और मैं ऐसा करूँगा तो आप लोग देखना बहुत काम आईगी इस सारी चीज़े आपको अगर react में आप बना रहे हो next.js में आप बना रहे हो किसी भी तरह का JavaScript framework यूज कर लो vanilla JavaScript यूज कर लो जब भी apps बनाऊगे तब आप लोग को यह method याद आएगा ठीक है पन्ने पलट पलट के देखोगे आप लोग यहाँ पर और बहुत ज़ादा आप लोग एपिशिट करोगे नोट्स को अगर अभी नहीं कर पा रहे हो तो ठीक है does not change existing area मैंने लिख दिया है यहाँ पर ताकि confusion होई ना आपके हाथ में notes है आप लोगोंने देखा कि भाई कौन सा नया return करता है कौन सा existing area को change करता है सारी information मैंने notes में add कर रखी है उसके बाद भी अगर कोई चीज अगर आपको जानना है तो google search आपके पास है लेकिन मैंने यहाँ पर notes लिखते बग बिल्कुल ensure किया है कि कोई भी ऐसी चीज ना हो जो रहे जाए ठीक है अब यहाँ पर अगला method क्या है sort है sort क्या करता है alphabetically sort करने में help करता है ठीक है इसको समझते हैं अच्छी तरह ठीक है तो मैं यहाँ आपर ही काम करता हूँ sort method लिखता हूँ ठीक है और मैं इसको comment out कर देता हूँ यहाँ पर ठीक है सारे methods मैं एक करके बता रहा हूँ और मैं आपर number layer अपना लेकर आता हूँ यह already sorted है तो मैं थ्रोड़ सा इसको 19-20 करूँगा आप लोग देखना मैंने ऐसे मानलो इसको 22 कर दिया इसको यहाँ पर 14 कर दिया इसको मानलो मैंने 229 कर दिया और मानलो इसको मैंने 551 कर दिया ठीक है अब मैं क्या करना जाता हूँ अब मैं करना जाता हूँ num.sort ठीक है अब देखो यहाँ पर num.sort जो है इसको मैं run करू अगर ठीक है तो अगर आप लोग यहाँ पर देखो कि नम को अगर console.log करोगे ठीक है तब आप लोग को देखने को मिलेगा कि यह जो array है यह modify हो चुका है अब एक बात ध्यान रखना यहाँ पर यह alphabetically जो है sort कर रहा है ठीक है तो यहाँ पर किस तरह से sort कर रहा है alphabetically sort कर रहा है इसको format document कर देता हूं save करके पहले 14 आया ठीक है फिर 22 आया ठीक है फिर 2-9 आया तो यह 1-2-3-4 कर रहा है ऐसा मैं सोचना आपकी जो सबसे चोटा नमबर है वो पहले आजाएगा alphabetically sort कर रहा है इन सब को string मान के कर रहा है ठीक है तो पहले 1 आता है ठीक है फिर 2 आता है फिर 2 से start होने वाले अगर इसमें 2 लाग भी होता न तो यहाँ पर आ जाता ठीक है 3 से पहले आ जाता फिर 5 आ गया 5 से start होने वाले सारे numbers आ जाएंगे फिर 6 से start होने वाले सारे numbers आ जाएंगे फिर 7 से start होन करने के लिए औरिजिनल लाइड को यह मेंट चेंज करता है अब आप से सवाल पूचा जाता है कि डॉट सौट रट करने के बाद औरिजिनल लाइड क्या रहेगा आप बना सकते हो कि आई अपसे चोटा नमबर 3 है फिर 5, 6, 7, 8 और उसके बाद 14 फिर 22 इस तरह से आप लोग compare function लेता है if this function is provided as the first argument the sort function will consider these values as the basis of sorting अब शाय आपको सम спасमें नहीं आया होगा ठीक है तो अब जो मैं बताउँगा न उसके बाद इसको पड़ोगे तो आपको समन्झ में आ जाएगा थीक है तो यहां पर होता क्या है कि आप एक compare function दे सकते हो तो दे देते हैं compare function ठीक है बट compare एक function होना चाहिए कोई बात नहीं बना लेंगे compare को तो मैं आपर क्या लिखूँगा let compare is equal to a function ठीक है और इस function को मैं किस तरह से बनाऊंगा मैं इसको a minus b return करने वाला बनाऊंगा ठीक है और दो numbers इसको दे दूँगा e,b ठीक है तो मैं इसको जैसे ही run करूँगा आप देखो अब इसने क्या किया ascending order में sort कर दिया तो यह आपर यह compare function किस तरह से काम कर रहा है आप लोग को समझाता हूँ कोई भी दो values दी हुई है अगर यह value positive return हो रही है 3 और 551 से compare परोगए तो और चोटी value आईगी तो यह compare function जो है sort करते है अगर मुझे ascending order में sort करना है तो मैं b minus e लिख दूँगा ठीक है बहुत सारी लोग roast करते है जावा स्क्रिप्ट के sort function को मजाग उडाते है मतलब roast करते है मतलब यह कहते हैं कि sort function जो है alphabetically करता है sort जबकि उसको जो है sending order में नहीं भाई compare function दिया है तो यह से लिए ठीक है तो आप अपने हिसाब से कर लो यह होता है ठीक है I hope कि यह चीज़ आपको समझ में आ गई ठीक है अब reverse बहुत simple है ठीक है इसलिए मैं आप लोगो reverse पहले बता रहा हूँ फिरम splice और slice देखेंगे क्या है ठीक है reverse बता रहा हूँ उल्टा कर देता है array को ठीक है तो यहापर देखो अभी जो भी array है हमारा यहापर sorting के बाद पूई है अगर मैं यहाँ पर num.reverse कर दो ठीक है उल्टा कर देगा है ठीक है simple है ठीक है एकदम से मिला original array को change कर देता है तो मैं इसको जाला discuss नहीं करने वाला num.reverse को बट अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा नीचे आउँगा और मैं इसको comment out कर देता हूँ मैं नहीं चाह concepts ठीक है array उपर से copy कर लूँगा ठीक है अब मैं क्या करूँगा यहाँ पर सबसे पहले splice बताता हूँ splice क्या करता है नए array items को add करने के लिए इस्तिमाल होता है किसी भी array में अगर आप नए items add करना चाहते हो तो आप कर सकते हो अब splice के 4 arguments क्या है देखो सबसे पहले आप कौने elements remove करना है और जो elements add करना है जैसे कि मालूम मैं आपन लिख दूम .splice सबसे पहले आपकीन होगा mean start ठीक है कहाह कर आपको कर दिया, मालोम मैंन आ3 कर दिया क्या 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 आपको add करना है, मालोम मुझे add करना है 21 , 22 , 23 , ठीक है McKay मैं काम करता हूँ थोड़ा सा इसको रोचक बनाने के लिए 1021, 1022, 1023 करता हूँ तागे आपको समझ में आए कि कौन से elements add हो रहे हैं अब अगर मैं यहाँ पर console.log नम कर दूँ तब आप लोग देखना कि क्या print होगा अब मैं बताऊंगा आपको जो print हुआ वो क्यों print हुआ अब देखो सबसे पहले 551 और 22 जो है यह ऐसे के ऐसे ही रहे ठीक है तो हमने क्या कहा था हमने कहा था कि index 2 से start करो तो 0, 1, 2 यह index 2 होगी हमने कहा 3 elements remove करो यह 3 elements उड़ जाएंगे ठीक है और इन 3 elements की जगा हमने क्या कहा क्या add करो 1021, 1022, 1023 अगर मैं यह पर 1024 भी करता ना तब वो भी आ जाता अगर मैं 1025 करता ना तो वो भी आ जाता यह भी आप देख लो ठीक है तो क्या किया मैंने मैंने का index 2 जो की 0, 1, 2 यहाँ पर है यहाँ से elements डिलीट करना शुरू करो तीन elements को डिलीट करो तीन elements डिलीट होंगे तीन elements डिलीट करने के बाद वहाँ पर यह सारे elements इंसर्ट हो जाएंगे 1021 से लेके 1025 तक ठीक है आप तो यह आप देख सकते हो 551, 223, 14, 5 डिलीट हो गए अगर आप चाते हो 6 भी डिलीट हो जाए तो यहाँ पर बढ़ा दो आप लिखा है returns deleted item modifies the array ठीक है return करता है deleted items को और modify करता है source array को ठीक है यह source array को modify करता है मैं बार पर बता रहा हूं और return क्या करेगा अगर आप यहाँ पर ऐसे कर दोगे let deleted values is equal to और आप यहाँ पर deleted values को जो है print करोगे अगर तो आपको values return हो को मिल जाएंगी जो delete करी है उनका array ठीक आप देख लो यहाँ पर object आएगा उपस मैंने दो बार क्लिक कर दिया गलती से object ठीक है तो कुल मिलाकर आप समझ गए यार ठीक है समझ गए ना comment कर दो समझ गए ताकि मुझे पता चलेगी आप समझ रहे हो जो मैं बता रहा हूं आपको splice कभी मत भूलना और इन notes के साथ तो कभी मत भूलना इन notes को यार घर लेकर आओ घर लेकर आओ का मतलब यह गी जाओ जरॉक्स की दुकान में print करके और लेकर आओ अपने पास लेते हैं बट ज्यादतर लोग के लिए printouts काम करते हैं आपके पास रहेगा हाथ में printout ना तो आप बद बदार हो मैं आपको वह आप लोग के लिए better रहेगा slice की बात करता हूं slice is out of piece from an array टुकड़ा slice out कर लेता है it creates a new array एक नए I recreate करेगा जैसे मालों num है मेरे पास 1,2,3,4 अगर मैंने लिखा num.slice2 तो क्या करेगा यह index 2 से लेके end तक सारे elements का एकरे बना लेगा और अगर मैंने इसको starting ending दे दी तो यह क्या करेगा मैंने का 01 यहां से पर ठीक है slicing भी बता देता हूं तो मैं क्या करूंगा कि इन तीनों को यहां पर कुछ इस तरह से comment out करूंगा और यहां पर मैं लिखूंगा num.slice ठीक है मालों मैंने 3 कर दिया ठीक है अब मैं console.log num करता हूं तब क्या होगा तब क्या होगा यह 3 से लेके end तक 0,1,2,3 मुझे सारे elements दे देगा लेकिन जैसे कि आप लोग देख सकते हो यह original array को modify नहीं करता है यह create करता है new array को तो आप लोग बिल्कुल भी confuse मत हो जाना तो आपको एक नया array बनाना पड़ेगा new num तो new num को आपको print करना पड़ेगा तब जाके आप लोग को 3 से लेकर 0,1,0,1,2,3 से ले नाइन तक ठीक है यह जादा बोल दिया मैंने 5 तक रखता हूं बस ठीक है तो 3 से स्टार्ट करेगा 0,1,2,3 यहां से स्टार्ट करेगा ठीक है 3,4,5 नहीं करेगा बस यहां तक रहेगा ठीक है तो 14 और 5 यहां पर आपको मिल जाएगा ठीक है यह वाला last वाली index included नहीं होती ठीक है यह included नहीं होती है याद रखना है चीज को तो यार यह था हमारा slice बहुत ही simple सी चीज है I hope समझ में आगया आप लोगों को ठीक है reverse मैंने आप लोगों को बताई दिया अगले वीडियो में लूपिंग देखेंगे कि एरेस को लूप थू कैसे करते हैं कुछ कहां से आते हैं आप लोग access करो इस playlist को अभी के अभी ठीक है अभी के लिए इस वीडियो में इतने हैं guys thank you so much guys for watching this video and I will see you next time